हर किसी की एक iit JEE की कहानी होती है, ठीक उसी तरह मेरी भी है।
लंबा सफर है, पक्के इरादे, झूठी हैं रस्में, झूठे हैं वादे, अकेला सफर है, तू ही है तेरा, बेखौफ होके तू बढ़ता चला जा।
लंबा सफर है, पक्के इरादे, झूठी है रस्में, झूठे हैं वादे, अकेला सफर है, तू ही है तेरा, बेखौफ होके तू उड़ता चला जा।
तू रुके ना, तू मुड़े ना, चाहे गिरे तू सौ दफा, खुद से खुद ही हाँ कर ले तू, हार न मान उड़ जा तू।
ये वही एग्ज़ाम है जिसने लाइफ में पहली बार मुझे फेल्यूर से मिलवाया। क्लास में लास्ट आना क्या होता है, किसी सब्जेक्ट में 0 मार्क्स लाना क्या होता है, किसी एग्ज़ाम के लिए बहुत मेहनत से जी जान से पढ़ने के बाद भी रिजल्ट कुछ ना आए, फेल के बराबर आए, और इन सब फेल्यूर के बाद आपको फिर से उठ के खड़ा कैसे होना है, खुद के लिए काम कैसे करना है, ये सब मैंने अपनी इसी जर्नी से सीखी है।
उगता सूरज है तू, कल की किरण है तू, बन के बादल तू बरस जा, ओ रब की रहमत है तू, हाँ कर ले मेहनत तू, ऐसा कुछ करके हाँ दिखा। ओ
हर इंसान लाइफ में बहुत कुछ फेस करता है, तब उसे जाकर कुछ ना कुछ मिलता है। बहुत हार्ड वर्क करता है, बहुत बार फेल्यूर देखना पड़ता है। मैंने भी देखा है, आप भी देखोगे, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है, सीखोगे, बहुत कुछ सीखोगे।
उगता सूरज है तू, कल की किरण है तू, बन के बादल तू बरस जा।
तू रुके ना, तू मुड़े ना, चाहे गिरे तू सौ दफा।
किसी के भी जेई की जर्नी की शुरुआत क्लास 10th के बाद ही स्टार्ट हो जाती है।
10th में अच्छे मार्क्स आए, आपके पास दो ऑप्शन रखा जाता है, इंजीनियरिंग में जाओ या फिर मेडिकल में जाओ। ठीक मेरे साथ भी वैसा ही हुआ। और मेरे को बचपन से ही मैथ्स बहुत पसंद था, तो मैंने तो सोच लिया था मेरे को तो इंजीनियरिंग में ही जाना है। उसके बाद स्टार्ट हुआ लाइफ का असली ग्रैंड ये। और जैसे जैसे दिन निकलता गया मुझे समझ में आने लगा कि जो भी क्लास में पढ़ाया जा रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली क्लास 10 से 11th की चीज़ें यहाँ से यहाँ चली जाती है और मेरे को समझ नहीं आता था। टीचर भी वहाँ के हाई लेवल पढ़ाते थे, कोई भी बेसिक से स्टार्ट नहीं करता था। और जैसे जैसे दिन निकलने लगा टेस्ट भी होने लगे और टेस्ट में मेरे मार्क्स आते थे 1 आउट ऑफ 50।
हारा न तू, तुझे हारने का शौक नहीं, बैठा अंगारों पे है कांटों का है खौफ नहीं, सामने जितनी भी है मुश्किलें तू चीर दे, पीछे जो है खींचे खींच उनके बीच लकीर दे, सीख ले अकेली रातों से, तू है वो आग जो के डरता ना तूफानों से, कल का सवेरा तू थोड़ा तो सब्र कर, उनकी ना सुन जो के जीते हैं खैरातों पे।
और ये चीज़ मेरे घर वालों को समझ आ नहीं रहा था कि ये हो क्यों रहा है। बचपन से ही मैं हमेशा अपने क्लास में टॉपर रही थी, किसी को समझ नहीं आ रहा था कि जो इंसान इतना पढ़ता था वो आज नहीं कैसे पढ़ने लगा, उसका रिजल्ट इतना कैसे ख़राब होने लगा। फिर मैंने कोचिंग शिफ्ट किया, एक कोचिंग में ऑलरेडी 1 लाख बर्बाद होने के बाद फिर मैंने एक दूसरा मैथ्स का कोचिंग ज्वाइन किया, एक दूसरा फिजिक्स का कोचिंग ज्वाइन किया, फिर मैं इंडिविजुअल कोचिंग करने लगी। बट धीरे धीरे मेरे को जो बेसिक्स मैंने छोड़ा था मैंने वो बेसिक्स सीखना शुरू किया। इसी तरह दिन निकलते गया और मेरा भी पढ़ाई ज़ोरों शोरों से चल रहा था। लाइफ में मेरे दिमाग में बस एक ही चीज़ था, मेरे को IIT जाना है, that's it. इसके लिए मेरे को कुछ भी करना पड़े। यहाँ तक जब मैं जाती थी कोचिंग जाने के लिए, रोड पे चलते रहती थी, उस समय मैंने शॉर्ट शॉर्ट नोट्स बना के अपने लाइक रोड पे पढ़ते रहती। मेरे पास कोई मोबाइल फ़ोन नहीं था।
खास है कौन सब राज का इलाज है, दिल के जज्बात सारे दिल में ही आबाद हैं, अपने हैं सब पर सोचा कितने पास हैं, रात में बात में जब बैठा अपने साथ में, अब रूह की तलाश में हम ढूंढते आकाश में, हालात के नमात दे रख हौसले जज्बात में, दरखास्त करना रब से तेरी किस्मत तेरे हाथ में, ना पाक हर हालात ये कर हौसले आजाद ये।
क्या लगता है आपको इतना पढ़ने के बाद मेरा नहीं होता, मेरा पेपर ख़राब चला जाता? यही होती है ज़िंदगी जो हर समय आपको सिखाती है कि लाइफ में फेल होना क्या होता है। और मेरे साथ तो लाइक बहुत बुरा हुआ। जिस दिन हम पेपर देने गए थे, मेरे से एक्चुअली वहाँ पेपर में क्वेश्चन नहीं बन रहे थे। जो भी मैंने क्वेश्चन किए थे थोड़े बहुत केमिस्ट्री के किए, मैथ्स के किए, फिजिक्स तो मेरे से बिल्कुल हिला भी नहीं था। उस ईयर का पेपर भी थोड़ा टफ था, बट ये कहने के लिए होता है, टफ था तो सबके लिए था, बस मेरे लिए नहीं था। क्या कर सकते हैं, घर आए, मार्क्स अपना कैलकुलेट किया, मेरा मार्क्स था 93 आउट ऑफ 360। ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे हम। आपको वो सिचुएशन अभी बता भी नहीं सकते हैं मेरे ऊपर क्या गुजर रहा था।
बस मेंटल प्रेशर इसी चीज़ का नहीं था कि मेरा मार्क्स इतना कम आया। इतना सारा उस समय दिमाग में चल रहा था, लाइक रिलेटिव्स का कॉल आ रहा था दैट कैसा गया पेपर, क्या आया रिजल्ट, कैसा है, ये सब चीज़ मेरे को अंदर ही अंदर बहुत खा रहा था। हम सामने बैठे रहते थे और हम अपने पापा को बिल्कुल हेल्पलेस देख रहे थे और मैं ये सब देख करके धीरे धीरे अंदर बहुत ज़्यादा डिप्रेस होते जा रही थी। मेरे को समझ नहीं आता था कि मैं क्या करूँ नेक्स्ट, फिर से एग्ज़ाम दूँ, मैं एक बार और ट्राई करूँ।
टुकड़ों में बिखरा अंधेरा, चमका सितारा जो तेरा, अंबर पे आकाश तखत कर दे। तू अब तलक था अधूरा, होने ही वाला है पूरा, हद से गुजर जा तू हद कर दे। है चाह तो है रास्ता, ये जान ले जरा, मुमकिन नहीं है क्या अगर तू ठान ले जरा।
और बस जिस चीज़ के कारण मेरा जेईई क्लियर नहीं हुआ था, the one and only reason is I didn't have right resources. ये मुझे पता कब चला? जब मेरे को एक्चुअली में राइट रिसोर्सेज मिला, जब मैं पढ़ी। और ये सब फिर कैसे हुआ, मेरे को कैसे राइट रिसोर्सेज मिला, फिर से प्रिपरेशन क्यों स्टार्ट किया, इतना पढ़ने के बाद मैं बिल्कुल होपलेस हो चुकी थी। तो आप जानना चाहते हो इसके आगे क्या हुआ, then wait for the next video. अगर आप इसका पार्ट 2 देखना चाहते हो then इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अच्छा लगा हो कमेंट कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना, एंड मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।